Hello everyone, welcome to my channel आज मैं आप लोगे से शेयर करने वाली हूँ तेकू कौन शर्ट तो चलिए इस कहाने को शुरू करती हूँ तियांग, वो अभी तक सो रहा था दस बच्चु के थे जिमिन ने तियांग को कॉल किया तियांग, कॉल रिसीप करता है और कहता है जिमिन क्या हुआ, इतने सुब़े को क्यों कॉल कर रहे हो जिमिन कहता है क्या सुबा और अभी अब दस बच चुकी है तियांग, जल्दी से उठ जाओ और तुम घर पर क्या कर रहे हो तुम्हें पता है ना, आज मिरी एंगिजमेंट है और तुम हो की सो रहे हो, तुम्हें इहाँ पर आना होगा, बरना हमारी engagement कैसे होंगे तियांग कहता है क्या, मुझसे इतनी बड़ी गल्ती कैसे हो सकता है, मैं इतनी देर तक कैसे सो सकता हूँ आज तुम्हारी engagement है मैं जल्दी से आ रहा हू तुम मेरा इंतजार करना ठीक है न जिमिन कहता है हाँ मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा हू और यूंगी भी आ जाएगा मैं चाहता हो की यूंगी के आने से पहले तुम आ जाओ तियांग मैं तुमसे कुछ बाते शियार करना चाहता हूँ तियांग कहता है ठीक है मैं आ रहा हूँ तुम मेरा इंतिजार करो सेब 30 मिनिटी लगेंगे जिमिन कहता है ठीक है साथ में ब्रिक्फस्स करेंगे यहाँ पर आ जाना हुआ ठीक ही रखता हूँ यहाँ पर जनकुक पढ़ रहा था जिमिन कहता है जनकुक क्या हुआ तुम इतना मन लगकर पढ़ रहे हो जैसे कि तुम कोई collector बनने वाले हो इतना पढ़े करना जरूरी है क्या आज तुम्हेरी भाय की engagement है और तुमों की निकाजिन बैदर की एंगेजमेंट पर क्यों आये हो, इसको एंजरी करने के लिए न या फिर परणने के लिए, आप पढ़े करना बंद भी करो, बस बहुत हो गया है, ऐसे भी तुम तो कॉलेज में टॉप करने ही वाले हो, तुम्हें इतना परणने की क्या जूरत है, जोन क तुम क्या लगा कर रखा है यहाँ पर यूंगी ने जिमिन को कॉल कर दिया तो जिमिन कहता है ठीक है यूंगी ने मुझे कॉल किया है तुम परहे करो नेकिन हा जद इसे नीचे आ जाना क्योंकि मेरा एक बहुती अच्छा दोस्त और मेरे सोलमेट आने वाला है मैं तुम्हे जिमिन से कहता है हाँ मैं आ जाओंगा भी जाओ यहां से और जिमिन को यहां से धकिल देता है जिमिन फोन डिसिप करतो है चले जाते है यहाँ पर यूंगी के साथ बहुती रुमंटिक बाते किये जा रहा था तियांग वो जल्दी से त्यार होका जिमिन के घर के लिए जा कहूंगा सारे लोग मेरा मज़ा कुरेंगे लेकिन आज तक मुझे कोई ऐसा मिला ही नहीं जिससे की मुझे प्यार हो सके त्यांग बहुती जदा प्रेशन था और यहाँ पर जिमिन अपने कप्रों को लेकर बहुती कन्फूशन में थे वो अपने कप्रे चूस कर रहे जनकों कनको है और कहता है देखो न इन कपरों में से मैं कौन सी कपरे पहन हूँ मुझे मोथी हैं अच्छा दिखना है आज मेरे एंगिश्मेंड है क्योंकि त्यांग हमेशा मुझसे हैंसम लगता है आज मैं चाहता हूँ कि मैं उससे भी कही ज़दा हैंसम और बीटिफुल लगो जिमिन कहता है इतनी सी बात है मुझे नहीं पता है कि वो त्यांग कौन है और कितना हैंसम है निकिन आप सबसे ज़्यादा handsome लगोगे आपको ए पहनना चाहिए जीमिन कहता है क्या ए वाला जनकों कहता है बुलू अपपर बहुत ही अच्छा लगता है और उपर से परपल कलर की टीशर्ट पहनो गेना अंदर तो बहुत ही ज़्यादा cool लगोगे जीमिन कहता है तुम्ह लगता है कि आज तुम्हें में बहुत कूल और handsome बनना चाहिए क्योंकि तुम हो ही बहुत handsome लेकिन हामेशा इस तरह अगली की तरह रहते हो हर कोई तुम्हें लेकर मज़ा कुराता है जनकों मुझे इस तरह से अच्छा नहीं लगता है चलो तुम भी इन कपरों में से किसी पर अच्छा लगेगा जनकों कहता है नहीं मुझे तो आप होई टीशेट में ही अच्छा लग रहा है मैं ऐसे ही comfortable हूँ आप पहन लेजिए उसके बाद जनकों अपने रूम में चले जाता है परही करने के लिए जिमिन कहता है इस लगके का कुछ नहीं हो सकता है वो हमेश टेंशन लेने की जरत नहीं है तुम्हें मुझे क्या बात करना है चलो नीचे आ जाओ कहा चुप गए हो जिमिन दौर कर रहा जाते है और कहते है त्यांग तुम आ गये हो त्यांग के गल्ले लग जाते है त्यांग कहता है क्या कर रहे हो तुमारी शादी होने वाले है साथ tämä बोलने के लिए है आख मेले साथ इस ठावर humेल उसको बहुत ही जयआस फिल लेकिन जो भी है वो बहुती क्यूट बे है और बहुती इनोसेंट जिमिन की बात सुंका त्यांग बहुती इंटरस्टिक लेने लगता है लेकिन जनकुक अभी तक नीचे नहीं आ रहा था उसने कह दिया था कि वो टाइम पर आ जाएगा जब एंगिजमेंट होंगे जिमिन क आने वाला था तो जिमिन को त्यार होना भी है यहां पर सब लोग आ जाते है जीहूब आरेम जीन सबी लोग यहां पर थे मौजूद उन दोने की एंगिजमेंट के लिए त्यांग कहता है सब लोग तो आई ही गया था अब योंगी भी आ गया है चलो एंगिजमेंट एंगिजमेंट पर रहा है जिमिन ऊब करता है वह हमेशे टौप करता है कॉलज पे जिमिन कहता है लोग उसी की बातें कर रहा था और वो आ गये जनकुक इधर आजाओ जनकुक अपना ठीक करते हैं तियांग जनकुक को देखने के बाद आपनी नजर नहीं हटा पार रहा जनकुक को ही देखे जा रहे थे जनकुक ने तो त्यांग पर एक बार देखा और उसके बाद जीमिन से कहा मैं आ गया हूँ कही लेट तो नहीं हो गया ना जीमिन कहता है तुमने सही टेम पर आ गया चलो अब मेरी इंगिजमिन होने से पहले मैं तुम्हें सबसे मिलवा देत जनकुक ने भी शेमाते हुए कहा है तो त्यांग ने कहा हेलो तुम्हारा नम जनकुक है बहुत ही अच्छा है मुझे पसंद आया जनकुक थुरसा शाई हो गए सबने त्यांग को घूरत हुए कहा क्या बात है त्यांग तुम तो ऐसा कभी नहीं बोला किसी को और हमारे न भी बहुत ही अच्छा है हम बहुत अच्छे भी दिखते हैं लेकिन तुम जनको को इस तरह से घूर क्यों रहे हो ऐसे भी वो तुम्हारा टाइप का नहीं है वो बहुत ही अगली सा दिख रहा है जनको तुर सा अपसेट हो जाता है जिहुप ने ऐसी बात बोला त्याग ने जिहुप को कहा बस बहुत हो गया है किसे को आगली बोलने से पहले खुद को देख लो तुम इतना भी हैंसम नहीं हो जिहुप कहता है क्या हुआ त्याग मैं तो मज़ा कर रहा था तुम तो सीरियस हो गए लेकिन जीमिन ने कहा हर कोई जनको को ऐसा ही बोलता है जनको इसल शाजर में बहुत ही इनोसेट और क्यूट है जो तुम लोग कभी नहीं बन सकते हो जनकुक त्याग की बातों में खो जाते हैं जनकुक त्याग को घूरे जारा था पहली बार किसने जनकुकी तारीफ कर रहे थे बाना तो हमेशे ही जनको को उसकी कॉलेज से लेकर हर कोई इनसान जनको की मज़ग कुराता है एक तियाग ही है जो जनको की तारिफ किये जा रहा था जनको को अच्छा लगा और जनको को तियाग से कहा थेंक्यू मेरा तारिफ करनी के लिए मैं जानता हूँ कि आपको इसा कुछ क्यों बोलना पड़ा ताकि मैं अफसेट ना हो जाओ नेकिन ठीक है हल कोई मुझे इसी तरह से कहता है आप मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है त्यांग कहता है नहीं मैंने जो कुछ भी कहा है अपने दिल से कहा है सबके सामने तुमें होसला दिलाने के लिए फिर खुश करने के लिए नहीं कहा जनकुक तुम सच में बहुत ही क्योट हो और बहुत ही इनुसें हो और जिससे मैं शादी करना चाओंगा Do you marry me? जनकुक कहता है क्या? क्या मजग कर रहे हो आप सबके सामने मुझे इस तरह से जलील करना जरूरी है क्या तियांग कहता है क्या तुम्हें भरसा नहीं हो रहा है क्या सबसे पूछलो मैंने आसता किसी के साथ डेट भी नहीं किया है लिशिंशिप तो दूर की बात है और शादी के बाएं में सोचा भी नहीं लेकिन पता नहीं तुम्हें देखने के बाद मुझे शादी करने का मन कर रहा है प्लीज मुझे मना मत करना तुम मुझे अपना बना लो और देखना मैं तुम्हें कितना खुश रखता हूँ जनकुक कहता है मैं अभी इस चैंप पर यह सब को सोच नहीं पारा हूँ प्लीज आप ऐसी बात मत कीजिए तियांग कहता है ठीक है तुम्हें सोचने के लिए टाइम चाहिए तो मैं तुम्हें टाइम देता हूँ लेकिन जनकुक जब अब हाँ ही होना चाहिए मना मत करना बना मैं जी नहीं पाऊंगा मैं तुम्हारे बिना एक पल भी अब नहीं रह सकता हूँ तुम्हारे अंदर कोई तो जादू है जिसने मुझे पागल कर दिया आप तो तुम्हारी खैल मेरे दिमग में घर बना चुका है जनकुक पिलीस मुझे शादी कर लो जनकुक इस टेम पर कुछ नहीं कहता है जिमिन की एंगिजमेंट हो गए थे जिमिन ने जनकुक को समझे आए है कि त्यांग को हाँ कर दो त्यांग जैसा लग्का कहीं नहीं मिलेगा लेकिन जनकुक को समय चाहे था और ऐसे ही जनकुक ने कॉलिज भी पास का लिया दिन बीटे जा रहे थे और यहाँ पर त्यांग जनकुक की बार में सोच सोच कर पेशन होए जा रहे थे और वो बीमार पर चुके थे उसको बहुत सदा फीवर थे जिमिन ने जैसे ही जनकुक से कहा कि त्यांग को बहुत फीवर है वो तुम्हारा ही नाम ले रहा है वो तुमसे मिलना चाहता है जनकुक प्लीज जाकर उससे एक बार मिल लो जनकुक ने जैसे सुना कि त्यांग भीमर है उसने दोर का त्यांग से मिलने के लिए उसके घर चले आए जिमिन ने जनकुक को उसका एड़ेज दे दिया था जनकुक जब त्यांग के घर आए उसने देखा त्यांग के घर पर कोई नहीं है त्यांग के अलावा त्यांग अपने बेड रूम में सोया हुआ था उसके बाद जनकुक ने तियांग की बॉड़ी को चेक किया तियांग की बॉड़ी बहुती गरम थे जनकुक को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करेगा उसने पानी में टीशू को भीगवया उसके बाद जनकोग ने उस गिले टीश्यू से तियांग की पूरी बॉड़ि को पोच दिया तियांग जनकोग को इस तरह से करते हुए देखकर खुश होते है और जनकोग को हक कर लिता है जनकोग कहता है क्या हुआ तुम ठीक हो न तियांग कहता है मैं अब बहुत ही ज़दा खुश हूँ और ठीक भी हूँ क्योंकि तुम मेरे पास जो आ गए हो जनकुक मुझे छोड़का कही मत जाना बना मैं जी नहीं पाऊंगा तुम्हें नहीं पता है कि मैं इतनी दिन कैसी इंतजार कर रहा था तुम्हाई लिए लेकिन तुम हो की मेरे पास ही नहीं आ रहे थे जनकुक पिलीस मुझे दूर मत रहा करो मुझे और इंतजार नहीं होता है मैं तुम्हारे बिना नहीं रहा रहा हो क्या तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है क्या जनकु जनकुक त्यांग से कहता है तुम तो बहुत ही पागल होते जा रहे हो तुम्हें कब से मुझे इतना प्यार हो गया हाँ और तुम मुझे देखकर इतना प्यार कैसे कर लिया जबकि मैं इतना अगली दिखता हूँ सबको ऐसा लगता है लेकिन तुम्हें ऐसा क्यों नहीं लगता है शादी के बाद तुम बहुत ही पस्ताने वाले हो तियांग कहता है वो मैं देख लोगा एक बाद तुम शादी के लिए हा कर दो उसके बाद तुम देखो मैं क्या करता हो जनकुक तियांग से कहता है तुम क्या बोल रहे हो तुम जानती भी हो तुम्झे शादी के लिए पूछ रहे हो तियांग कहता है हां और इस बर मैं तुम्हारी मुझे जवब सुनना चाहता हूँ और वो हाँ होना चाहिए जनकुक मैं और इंतिजा नहीं कर सकता हो तुम्हें अभी हाँ कहना पड़ेगा जनकुक कहता है मैं तुमसे शादी करने के लिए तियार हूँ तियांग क्योंकि मुझे भी तुमसे प्यार हो गया है पहले बार मुझे कोई इतना अच्छा लगा बना तो मैं किसी की तरब देखता भी नहीं हूँ लेकिन पता नहीं क्यों पहली बार मुझे किसी को देखने का मन किया और जब तुम्हें सामने नहीं थे तो मैं तुम्हें बहुत मिस्स किया तियांग मुझे भी तुमसे प्यार हो गए है I really love you तियांग कहता है I love you too और मैं तुम्हें हामेशा कुछ रखने वाला हूँ जनकुग अपना होटो को पाउट का लेता है तियांग उसके करीब जाकर रुख जाता है जनकुग कहता है क्या हुआ तियांग कहता है वो मुझे फीवर है ना तो मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम्हें भी फीवर हो जाए जनकुग कहता है क्या ऐसा तुम्हें किसने कहा है और अगर होता है तो होने दो जनकुक की बात सुंका त्यांग कहता है क्या तुम इसके लिए त्यार हो क्या तुम चाते हो कि मैं तुम्हें तो जनकुक मुस्करात हुए हामें भर देता है तो त्यांग को बहुत इसदा खुशी मिलता है उसके बाद त्यांग ने उसकी तरफ गए और रुख गया जनको कहता है क्या हुआ अभी दूसरी बार क्यों रुख गया त्यांग कहता है तुम्हारा चश्मा हमारे बीच में आ रहा है और मैं हम दोने की बीच में किसी और चीज को नहीं देख सकता हूँ क्या मैं इसको हटा सकता हूँ जनको कहता है रुखो तुम नहीं हटा सकता हूँ त्यांग कहता है क्या मैं समझा नहीं जनको कहता है मैं खुद हमरे बीच में जो भी आयागा ना उसको खुद अपने हाथों से हटाने वाला हूँ जैसे कि इस चश्मे को उसके बाद जनकुक ने इस चश्मे को खोल कर रख दिया और त्याग ने त्रहन जनकुक की होटो पर अपने होटो को रख दिया एक इस बहुत होट, बहुत हंगरी और बहुत लॉंग होते जा रहे थे कि इससे बहुत ही आगे बर जाते हैं और दोनों बहुत ही नजदीगा जाते हैं जब तक बोद उनों अपने पैवेट मोमेंट को एंजर करता है तब तक मैं आप लोगों से कह देता हूँ कि जीमिन और यूंगी की शादी हो चुके थे उन दोने एंगिजमेंट के दो दिन बाद ही शादी कर लिया था क्योंकि यूंगी और जीमिन को यूएस जाना था दोनों साथ में वहाँ पर हनिमून के लिए गए थे और काम में भी यूंगी को वहाँ पर जाने थे इस दे दोनों साथ में हमेशे के लिए वहाँ पर चले गए तो फिर त्यांगा जनकुक के बीच में लाव एंगल शुरू हो गया था दोनों आप रोज मीला करता है जब भी उन दोनों को मौका मिलता है लॉंग ड्रेप पर चले जाता है डेट पर चले जाता है और जब एक कुलो जाने का मौका मिलता है उस मौके को कभी हाथ से नहीं जाने देता है त्यांग हमेशे जनकुक का अपने पास रखना चाता है जनकुक ने तियांग को एक बहुत ही अच्छी रिस्टेंट पे लेकर गए और सबके सामने दुबाय से शादी के लिए पूछ लिया जनकुक ने हां कर दिया और उसे का मैं तो कब से ही राजी हो गया हूँ किस चीज के लिए इंतजार कर रहे हो जनकुक की बात संका तियांग कहता है लेकिन तुमने मुझे अभी तक ए नहीं कहा कि कब शादी करना चाहते हो जनकुक कहता है तुम जब भी कहोगे तियांग कहता है तो अभी क्यों नहीं कर लेते है जनकुक कहता है क्या अभी त्यांग कहता है हाँ और मुझे अभी तुम से शादी काना है जनकुक देखो अब मैं हर दोस्ट तुम्हारे घर पर तुमसे मिलने के लिए नहीं जा सकता हूँ मैं चाहता हूँ कि तुम में realise बाइज घर रहो या फिर मैं तुम्हारे सा तुम्हारे घर पर रहू या फिर ऐसा कैसे रहेगा कि हम दोनों के एक अलग सा घर हो जिस घर का नाम होगा तेगुग जनकुग कहता है क्या क्या तुमने इसा कुछ पहले से प्लानिंग करके रखा है तियांग ने जनकु से कहा जब मैं तुमसे पहली बार मिला तब ही मैंने सोच लिया था हम दोनों की नाम को मिलवा कर तेकुक एक घर खरीद होंगा जिस घर में हम शादी के बाद रहेंगे और मैंने ऐसा किया भी जनकु कहता है क्या तुमने इतना कुछ कर लिया मैं हा भी नहीं किया था तब ही तो ने इतना सबकुछ प्रानिंग कर लिया जनकु की बात सुनकर तियांग ने जनकु को अपनी बाहो में लेते हो spoilers कहा मुझे पता था तुम भी मुझे पसंद करते हो लेकिन तुम एही सोच रहे थे कहीं जलबाजी ना हो जाए और मैं सब के सामने तुमें खुश करने के लिए तो उसा कुछ नहीं कहा न जनकुक कहता है पहले तुम मुझे ऐसा लगा था लेकिन बाद में मुझे रिलाइस हुआ तुमने जो कुछ भी कहा अपने दिल से कहा है और मैंने उस चीज़ को मैसुस किया है तियांग तुम बहुत अच्छी इंसान हो तियांग कहता है और तुम बहुत ही अच्छे हो मुझे से भी कहीं सदा उसके बाद जनकुक तियांग शादी का लेते है जिमीनों उनकी जैसी सुनते हैं न वो लोग बहुत खुश होते हैं बाकी के मेंबर्स भी उन्दों की शादी की बधेया देते हैं तियागा जनको अब हनिमून के लिए पैरिश जाने वाले थे वो दोनों तो हम बहुत कुछ करने वाले हैं इतना सब कुछ बोलने के लिए बहुत से टाइम भी होना चाहिए तो यहाँ पर ही दियान करता हूँ I hope आप लोग को पसंद आए हो किसने कहा कि उसको अगर मौका मिले न तो पैदल जाकर भी उन दोनों की किस देख कर आएगा यहार तुम लोग बहुत ही नाटी हो चलो कोई बात नहीं और आजकल जो कुछ भी चल रहा है उन चीजों पर ध्यान मत देना ठीक है न हमेशा उन लोगों पर भरसा करना जिन लोगों तुम पसंद करते हो प्यार करते हो जो लोग देखुक से प्यार करते हो और 7 members से प्यार करते हो वो लोग उन लोगों पर कभी शक मत करना जब तक यह बिलकुल 3D में आप लोग नहीं देख लेते हो अपनी आखों से ऐसी वीडियो पर भरसा करना अच्छी नहीं है मेरा तो एही मानना है तो एह पर ही दियान करत हो आई हूप आप लोग को पसंद दया हो लाइक कोमेंट शेयर करना मत भूलना और सब्सक्रेप कर देना थेंक्यू सुमच बबाबाटी क्यार